यहाँ पर हम बात करेंगे, एक हमारे पास साइंटिस्ट हैं GN RAMACHANDRAN के बारे में। GN RAMACHANDRAN, इनकी बात जरा करते हैं। एनसीईआरटी में काफी कुछ लिखा, लेकिन हम लोग कुछ बातें यहाँ पर ध्यान रखेंगे। जितनी बातें मैं बताऊंगा उतनी चीजें आपको याद करनी, ठीक। पहली चीज, GN RAMACHANDRAN ने 1949 में, 1949 में obtained PhD from Cambridge, Cambridge University. इन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री ऑब्टेन की। पीएचडी क्या है? Doctor of philosophy. 1949 ये ईयर आपको याद करना है। दूसरी चीज आपको क्या ध्यान रखनी है, जब ये पीएचडी कर रहे थे कैम्ब्रिज में, उस समय इनकी मुलाकात हुई लाइनस पॉलिंग से, जिनके बारे में भी मैंने बताया था कि लाइनस पॉलिंग ने अल्फा और बीटा स्ट्रक्चर दिए थे प्रोटीन के, तो उनसे बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस हुए। GN RAMACHANDRAN, GN RAMACHANDRAN was deeply, deeply मतलब बहुत गहरा प्रभाव पड़ा, influenced by, deeply influenced by Linus Pauling. ये लाइनस पॉलिंग से बहुत ज्यादा प्रभावित हुए और लाइनस पॉलिंग ने क्या किया, alpha helix and beta sheet structure दिए, alpha helix and beta sheet structure of protein दिए थे, तो उनसे बहुत ज्यादा प्रभावित हुए। और इनसे प्रभावित होने के बाद GN RAMACHANDRAN ने काम शुरू किया कोलेजन प्रोटीन के स्ट्रक्चर पर, और इन्होंने कोलेजन प्रोटीन का स्ट्रक्चर दिया जिसको हम लोग कहते हैं triple helical model of collagen. Triple helical model of collagen was given by GN Ramachandran and this model was published, published in Nature. Nature एक साइंटिफिक मैगजीन है, वैज्ञानिक पत्रिका है, और नेचर में 1954 में इसे पब्लिश किया गया। जैसे आपने सुना होगा double helical model of DNA, next lecture में हम लोग पढ़ेंगे। Double helical model of DNA किसने दिया था? वाटसन एंड क्रिक ने 1953 में। और triple helical model of collagen किसने दिया? GN RAMACHANDRAN ने 1954 में। मतलब एक साल का अंतर और एक हेलिक्स का अंतर है। डीएनए का डबल हेलिकल मॉडल था, डबल में एक जोड़ो तो ट्रिपल बन गया। डबल हेलिकल मॉडल 1953 में आया था, एक जोड़ो 1954 आ जाएगा। तो इस तरीके से याद करोगे तो गलत नहीं होगा। पीएचडी पूरी करने के बाद वापस इंडिया आ गए GN RAMACHANDRAN, और इंडिया आने के बाद इन्होंने एक स्कूल बनाया छोटा सा, इसका नाम है मद्रास। मद्रास को हम लोग कहते हैं Chennai. Madras school of conformational conformational analysis conformational analysis of biopolymer biopolymers. ये स्कूल बनाया गया GN RAMACHANDRAN के द्वारा। GN RAMACHANDRAN इस स्कूल के फाउंडर थे। और एक चीज और ध्यान रखनी है, क्या ध्यान रखना है? प्रोटीन के स्ट्रक्चर को सॉल्व करने के लिए इन्होंने जो तरीका यूज किया उसको हम लोग कहते हैं रामाचंद्रन प्लॉट। ये बहुत इंपॉर्टेंट, रामाचंद्रन प्लॉट का यूज करते हैं प्रोटीन के स्ट्रक्चर को सॉल्व करने के लिए। एग्जाम में आपके पूछा जा चुका है कि रामाचंद्रन प्लॉट का संबंध किससे है, तो प्रोटीन के स्ट्रक्चर से। इन्होंने प्रोटीन का ट्रिपल हेलिकल मॉडल दिया था कोलेजन प्रोटीन का, और इस प्रोटीन के स्ट्रक्चर को समझाने के लिए जो तरीका उन्होंने यूज किया उसी को हम लोग जानते हैं रामाचंद्रन प्लॉट के नाम से। तो इन साइंटिस्ट के बारे में और भी एनसीईआरटी ने बहुत कुछ लिखा है, लेकिन जितनी बातें मैंने आपको यहां पर एक्सप्लेन की हैं इतनी बातें आपको अच्छी तरीके से याद होनी चाहिए, इतने से आपका काम चल जाएगा।